तो दुस्टो शिर्यों बात करने वाले Steel Authority of India that is sale company के बारे में और हम यहाँ पर करेंगे sale का weekly analysis कि अब next week के लिए कौन से बना लेवल्स है जो हमें sale के अंदर ध्यान में रखने है और उसके accordingly यहाँ पर जो है वो targets क्या बनने चाहिए तो देखो दुस्टो बात अगर हम करें यहाँ पर Steel Authority of India की तो overall 150 के around से यह stock ने यहाँ पर rejection के बाद एक अच्छी का सी profit booking हमें देखने को मिली अब support levels के अगर हम यहाँ पर बात करें तो वो support levels हमने आपको mention करके बताये that will be 140, 140 की नीचे 130 और 130 की नीचे 120 हर 10 points की range पर यहाँ प 40, 42 के around आया और वहाँ से हमें reversal देखने को मिल गया अब next week में अगर मालो 150 के उपर again counter निकल दा है तो देखते देखते 158 से लेकर 160 अगर 158, 60 के उपर मालो counter निकल गया तो वापीस से 180 से लेकर 200, 200 के बाद 280 से लेकर 300 तक के भी long term के target जो है वो यहाँ पर possible है ठीक है we are just giving you the levels not the financial recommendation कोई भी खरीदारी करने से पहले आप अपने financial advisor को पहले consult जरू करे